हेलो, जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel में। दोस्तों यहाँ पर हम इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं, वो टॉपिक है Alternator, जिसे हम हिंदी में प्रत्यावर्तक के नाम से जानते हैं। तो इस टॉपिक से मैंने Objective Question इसमें 30 कवर किया, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो टेक्निकल एग्जाम और यहाँ पर साथ साथ iti के जो स्टूडेंट है electrician के, उनके लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, और जो भी लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन मैं आपको डेली अपलोड करता हूँ यूट्यूब पर, जिसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि किस प्रकार की धारा Alternator जनित कह करता है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका डिफिनीशन में ही इसका आंसर छुपा है। जैसे Alternator का डिफिनीशन होता है कि यांत्रिक ऊर्जा को एसी प्रकार को वैद्युतिक ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली मशीन Alternator या एसी जनित्र कहलाती है। तो यहाँ पर एसी जनित्र कहलाती है, अर्थात हम जो कह रहे हैं अर्थात Alternator को हम एसी जनित्र के भी नाम से जानते हैं और एसी जनित्र भी इसे हम कहलाती भी है और इसे हम कहते भी हैं। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर मिल रहा है तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जा रहा है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि किस सिद्धांत पर Alternator कार्य करता है। तो भाई ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो सभी को मालूम है कि यदि फराडे के विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है ये आपका Alternator. लेकिन इसका डेफिनेशन क्या बनता है कि जब किसी चालक एवं चुंबकीय क्षेत्र के बीच सापेक्ष गति के कारण चुंबकीय बल रेखाओं का छेदन होता है तो उस चालक में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। ये इसका डेफिनेशन कहलाता है। और इसी ये जो आपका सिद्धांत है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो ये आपका फैराडे के विद्युत चुंबकीय इंडक्शन नियम के सिद्धांत पर ये कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें भी बी आपका सही आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि किस प्रकार की करंट की आवश्यकता Alternator के रोटर की होती है। तो भाई ये इसको हम किस प्रकार की करंट की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो पूछ रहा है तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात डीसी प्रकार की इसकी ज़रूरत पड़ती है करंट की। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि Alternator जो बड़ा आकार हो उसमें फ्लक्स कैसा रखा जाता है। ये फ्लक्स की बात पूछ रहा है तो उसमें हम कैसा रखते हैं। ऑप्शन में दिया गया है फ्लक्स व चालक दोनों घूमने वाले या घूर्णन या फ्लक्स और चालक दोनों स्थिर, या डी ऑप्शन दिया गया है स्थिर। तो यहाँ पर हमारा जो सही अर्थात करेक्ट आंसर मिलता है कैसा होना चाहिए, घूर्णन होना चाहिए। तो यहाँ पर हमको फ्लक्स कैसा रखा जाता है, तो घूर्णन रखा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Alternator के रोटर में कितने स्लिप रिंग होते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही इजी भी क्वेश्चन है उन लोगों के लिए जो फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम दे चुके हैं और वो अप्रेंटिसशिप की तैयारी भी करना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जिस आप यूट्यूब पर देख रहे हैं ये वीडियो, यहाँ पर आपको मिलता है कोई भी कैंपस सिलेक्शन, अप्रेंटिसशिप और रोजगार मेला की जानकारी पल पल। तो भाई अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन नंबर पाँच बन रहा है कि Alternator के रोटर में कितने स्लिप रिंग होते हैं, तो भाई इसमें कितने स्लिप रिंग होते हैं, तो इसमें दो स्लिप रिंग होते हैं, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोटर को डीसी सप्लाई देने वाला जनरेटर क्या कहलाता है। तो जो रोटर को डीसी सप्लाई देने वाला जो जनरेटर होता है वो क्या कहलाता है। तो भाई ये जब पूछ रहा है रोटर को डीसी सप्लाई, तो जनरेटर जो होता है वो क्या कहलाता है, उसको हम किस नाम से जानना चाहते हैं, तो उसे उत्तेजक, ठीक है, उत्तेजक के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन एक Alternator के रोटर का प्रकार है। देखिए ऑप्शन भी दिया गया है बेलनाकार प्रकार, सैलेंट पोल टाइप, दोनों सैलेंट पोल तथा बेलनाकार प्रकार के, और यहाँ पर आपका डी ऑप्शन दिया है घुमावदार टाइप। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी, अर्थात दोनों सैलेंट पोल तथा बेलनाकार प्रकार के। तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस गति के प्राइम मूवर में प्राय सैलेंट पोल प्रकार की रोटर प्रयोग होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, ध्यान से पढ़ेंगे तभी आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। किस गति के प्राइम मूवर में प्राय सैलेंट पोल प्रकार के रोटर प्रयोग होता है। ऑप्शन दिया गया है मध्यम गति, मध्यम तथा उच्च, उच्च गति या निम्न व मध्य गति। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, अर्थात निम्न व मध्य गति। तो डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर आ जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में आपको कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट नजर आ रहा है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पर हम बात करने वाले क्वेश्चन नंबर नौ की। दिया है क्वेश्चन कि किस गति के प्राइम मूवर में प्राय बेलनाकार प्रकार के रोटर प्रयोग होता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन दिया गया है उच्च गति, मध्य गति, निम्न गति। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ है, नहीं ऐसा कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर जो नौ नंबर क्वेश्चन कर रहा है इसका जो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा उच्च गति, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस है कि निम्न में से किस बात पर Alternator में जनित विद्युत वाहक बल की आवृत्ति निर्भर करती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन दिया गया Alternator के ध्रुवों की संख्या पर, Alternator की गति पर, Alternator के प्रकार पर, या डी ऑप्शन दिया गया ए और बी दोनों पर। तो किस पर दोस्तों ये निर्भर करती है, तो ये निर्भर करती है Alternator के ध्रुवों की संख्या पर और Alternator की गति पर, ये दोनों पर निर्भर करती है। तो यहाँ पर जो हमका हमारा जो ऑप्शन मिल रहा है ऑप्शन नंबर डी, ये हमारा डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11 है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सवाल के रूप में दिया है क्वेश्चन कि 1500 आरपीएम पर चल रहा एक Alternator 50 हर्ट्ज पर वोल्टेज उत्पन्न करता है, Alternator के ध्रुवों की संख्या होगी। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन लोगों के लिए जिनको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है। यहाँ पर आपका क्या दे दिया है, जो आरपीएम में दिया है ये हमारा एन दे दिया है, क्या दिया है, एन दे दिया है, एन दे दिया है आरपीएम में। और यहाँ पर 50 हर्ट्ज अर्थात एफ बराबर हमारा दे दिया है 50 और एन बराबर 1500 दे दिया है। और यहाँ पर आपका जो दिया गया है पचास हर्ट्ज पर वोल्टेज पर उत्पन्न करता है, तो Alternator की ध्रुवों की संख्या पूछ रहा है, ठीक है, अर्थात पोल की संख्या पूछ रहा है। तो यहाँ पर आपका P बराबर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क, और इसका सूत्र क्या बनता है दोस्तों, F बराबर पी एन अपान एक सौ बीस। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, इस सूत्र से आप लगाएंगे तो आपका आंसर करेक्ट आएगा। जैसे मैं यहाँ पर सूत्र लिख देता हूँ, F बराबर होता है क्या, पी एन बटे 120। और इस सूत्र पर आप लगाइएगा दोस्तों, ये जो आपका 11-12 क्वेश्चन है ये क्वेश्चन आपका आसानी से आ जाएगा। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर आपको कमेंट में बताना है। देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर बताते हैं। यहाँ पर हम बात करते हैं अब क्वेश्चन नंबर 13 की। दिया है क्वेश्चन की सैलेंट पोल टाइप रोटर रिक्त स्थान होते हैं। ऑप्शन दिया गया टेढ़े, सॉफ्ट वाले, व्यास के छोटे, अच्छे लंबाई में बड़े। डी ऑप्शन है व्यास में बड़े और अच्छी लंबाई में छोटे। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए और बहुत सारे कंफ्यूजन टाइप के ऑप्शन दिए गए। तो ये सैलेंट पोल टाइप रोटर के बारे में पूछ रहा है। तो यहाँ पर इसका जो आपका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात व्यास में बड़े और अच्छी लंबाई के छोटे होते हैं। कौन से पोल टाइप ये रोटर, अर्थात सैलेंट पोल टाइप रोटर कैसे होते हैं, तो व्यास में बड़े और अच्छे लंबाई में छोटे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 14 है कि कैसा विद्युत वाहक बल पैदा होगा अगर कोई कुंडली चुंबकीय फ्लक्स का समकोण पर छेदन करे। ऑप्शन दिया गया है शून्य होगा, हमेशा 2 वोल्ट होगा, सी ऑप्शन है पिछड़ने वाला होगा और डी ऑप्शन है अधिकतम होगा। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर मिलता है कौन सा, ऑप्शन नंबर डी, अर्थात अधिकतम होगा। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 15 है कि कैसी घूर्णन गति पर कार्य करने योग्य वाष्प टरबाइन चलित अल्टरनेटर्स बनता है, उच्च, निम्न, मध्यम या उच्च तथा निम्न दोनों। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या होगा दोस्तों, तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात पोल्स की संख्या तथा घूर्णन गति पर। तो ये आपका सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी, अर्थात जो हमारा विद्युत वाहक बल आवृत्ति पर निर्भर करती है, वो होता है आपका पोल्स की संख्या तथा घूर्णन गति पर। ये आपका सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि निम्न में से कौन Alternator की रेटिंग दर्शाता है। अब बात आती है Alternator की रेटिंग की। तो भाई Alternator की रेटिंग क्या होती है, तो Alternator की जो रेटिंग होती है वो होती है के वी ए। अब कुछ लोग कहेंगे कि जो transformer की होती है उसमें भी तो के वी ए ही होती है। हाँ दोस्तों, transformer में भी हम जिसकी रेटिंग ज्ञात करते हैं के वी ए में करते हैं और यहाँ पर भी हम के वी ए में ही ज्ञात करते हैं, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। दोनों आपका, दोनों का आंसर सेम होगा। तो यहाँ आपका, आपका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राइम मूवर की घूर्णन गति को समायोजित रखना पड़ता है ताकि Alternator का आउटपुट, यहाँ पर आपका रिक्त स्थान दिया गया है और यहाँ पर आपको दिए गए ऑप्शनों में से कोई एक चूज करना है। तो आउटपुट रिक्त स्थान नियत रहे तो किस पर, फ्रीक्वेंसी पर, वोल्टेज पर या करंट पर या शक्ति गुणांक पर। तो ये जो आपका नियत रहता है किस पर रहता है, तो ये रहता है आपका फ्रीक्वेंसी पर नियत रहता है। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए आपका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन Alternator की मौलिक आवश्यकताएं हैं। जो Alternator होता है उसको क्या ऐसी आवश्यकताएं होती है जिससे वह चलने में असमर्थ है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर क्या होगा, तो भाई जो उसकी Alternator की जो आवश्यकता है क्या है, चुंबकीय क्षेत्र ये भी आवश्यकता है, स्लिप रिंग तथा ब्रश ये भी आवश्यकता है, और यहाँ पर आर्मेचर दिया गया, आर्मेचर तो मेन है। तो यहाँ पर तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है। अर्थात यहाँ पर जो हमारा डी ऑप्शन दिया गया है ये डी ऑप्शन ही हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो डी ऑप्शन आपका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। सही कथन इसमें चुनना है, अर्थात जो एक स्टेटमेंट दिया गया इसमें चार दिया गया और इस स्टेटमेंट को पढ़कर हमको सही को चुनना है कि इसमें से कौन सा जो स्टेटमेंट दिया गया है वो सही है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन दिया गया है आर्मेचर कॉइल स्टेटर में स्थापित की जाती है, Alternator के आर्मेचर डीसी में धारा होती है, ए व बी दोनों, और डी ऑप्शन दिया गया इनमें से कोई नहीं। तो भाई इतने सारे ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से मुझे एक सही लग रहा है, आर्मेचर कॉइल स्टेटर में स्थापित की जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ई सही होगा, अर्थात आर्मेचर कॉइल स्टेटर में स्थापित की जाती है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए आपका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, क्यों एसी मशीन का स्टेटर कोर सिलिकॉन स्टील की लिमिटेड चादर से बनाई जाती है। दोस्तों आज तक ले आपने सुना होगा कि एसी मशीन का जो स्टेटर होता है उसका जो कोर होता है वो सिलिकॉन स्टील की लिमिटेड चादर से बनाई जाती है, लेकिन यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन बना है कि क्यों बनाई जाती है, इसका कारण क्या है, तो यहाँ पर इसका आपका मेन कारण मिलेगा कि लौह क्षति कम करने के लिए। क्या लौह क्षति को कम करने के लिए हम जो एसी मशीन की जो स्टेटर को जो सिलिकॉन स्टील की जो लिमिटेड चादर बनाते हैं उसको हम ये लौह क्षति कम करने के लिए ये काम किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही आंसर आ जाएगा।
अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन बढ़ने से पहले यहाँ पर एक लाइक जरूर कर दीजिएगा हमारे वीडियो पर, और जो भी लोग हमारे यूट्यूब चैनल से नए जुड़े अर्थात Satya excellent यूट्यूब चैनल से नए जुड़े हैं, जो iti की पल पल खबर और वहाँ पर iti से संबंधित बहुत सारी जानकारी और बहुत सारे स्टडी कराता है, उसको आप सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आप बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। दिया गया है क्वेश्चन कि निम्नलिखित किस सूत्र द्वारा Alternator में उत्पन्न ईएमएफ की फ्रीक्वेंसी ज्ञात करती है। अब आपको यहाँ पर कंफ्यूजन हो रहा है कि ये जो ईएमएफ है ये क्या है, तो इसका पूरा नाम होता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इसको आप ध्यान रखिएगा। ये शॉर्टकट में बहुत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे ईएमएफ का पूरा नाम हो गया, एमसीबी, ईएलसीबी, यहाँ पर बहुत सारे आपको ऑप्शन दिए गए। इसका मैं एक वीडियो बनाया हूँ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वो भी आप जाकर देख सकते हैं। शॉर्टकट की प्रॉब्लम आपको ख़त्म हो जाएगी। बहुत सारे शॉर्टकट की वीडियो मैंने अपलोड की है जिसका मैंने पूरा नाम आपको जिक्र किया है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। क्वेश्चन आपको पूछ रहा था, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा क्या होगा। यहाँ पर आपका सूत्र पूछ रहा था कि किस सूत्र द्वारा Alternator में ईएमएफ की फ्रीक्वेंसी ज्ञात करते हैं। तो इसका जो सही सूत्र होता है, यहाँ पर बहुत सारे सूत्र दिए गए हैं लेकिन ये सब गलत है और इसी में एक सही आपका सूत्र होगा। कौन सा सही होगा दोस्तों? तो यहाँ पर F बराबर पी एन अपान एक सौ बीस, जैसे मैं आपको पहले एक सूत्र पर बताया, जैसे वहाँ पर आरपीएम में को क्वेश्चन दिया गया था तो इसी सूत्र से हम ज्ञात करते थे। तो वहाँ पर भी आपको कंफ्यू-, कंफ्यूजन दूर हो गया होगा कि ये जो सूत्र होता है इसका यही सूत्र होता है ईएमएफ ज्ञात करने के लिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इसका 22 का डी सही होगा, इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है कि निम्नलिखित किस कारण से Alternator में रोटेटिंग फील्ड प्रयोग होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। निम्नलिखित किस कारण से Alternator में रोटेटिंग फील्ड प्रयोग होते हैं, इसका कारण क्या है, रीजन पूछ रहा है आपसे। तो यहाँ पर आपका रीजन बनता है, देखिए हम पढ़ के आपको बता देते हैं। केवल दो स्लिप रिंग की आवश्यकता होती है, ये तो बहुत बड़ा रीजन है। दूसरा है आर्मेचर पर स्लाइडिंग युक्त नहीं होने के कारण स्पार्किंग नहीं होती है, यह मशीन की दक्षता बन जाती है, ये भी तो सही है। क्वेश्चन नंबर 23 का सी ऑप्शन दिया गया है कि स्टेटर में अधिक चालक स्थापित किए जा सकते हैं तथा आर्मेचर वाइंडिंग टूटने का खतरा नहीं है, तो ये भी तो ऑप्शन सही है। तो यहाँ पर हमारा ए बी और सी जो दिया गया है ये ऑप्शन हमारे सही है, इसलिए हमारा जो नीचे वाला ऑप्शन दिया गया है उपयुक्त सभी, तो यह हमारा डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 24 है कि निम्न में से कौन सा उपाय हंटिंग या फेज स्विंगिंग दोष के निवारण के लिए होता है। देखिए दोस्तों, वीडियो बनाने में काफ़ी वक्त लगा है और काफ़ी क्वेश्चनों को इकट्ठा करने में काफ़ी वक्त लगा है, तो भाई इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे है नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ऐसे ही वीडियो पढ़े प्राप्त करने के लिए।
यहाँ पर क्वेश्चन आपका दिया गया है, क्वेश्चन पाते हैं कि निम्न में से कौन सा उपाय हिंटिंग या फेज स्विंग दोष के निवारण के लिए होता है। ऑप्शन दिया गया है निम्न गति के Alternator को चलाते हैं, रोटर पोल्स में डैम्पर वाइंडिंग्स स्थापित करते हैं, और सी ऑप्शन दिया गया है रोटर की उत्तेजना बढ़ाते हैं, और डी ऑप्शन दिया गया है कंपनसेटिंग वाइंडिंग आर्मेचर में लगाते हैं। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, अर्थात रोटर पोल्स में डैम्पर वाइंडिंग्स स्थापित करते हैं। ठीक है, ये वाइंडिंग चैप्टर से क्वेश्चन आपका लिया गया था, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 24 का ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या होगा अगर थ्री फेज अल्टरनेटर्स का फेज क्रम बिगड़ जाए। देखिए ये आपसे कैसा क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्या होगा अगर थ्री फेज अल्टरनेटर्स का जो फेज क्रम है वो बिगड़ जाए, तो भाई उस समय क्या होगा। तो उस समय क्या होगा, तो उस समय फेज आपस में शॉर्ट सर्किट हो जाएंगे। सभी को मालूम है यदि फेज क्रम बिगड़ जाते हैं तो भाई उसमें शॉर्ट सर्किट हो जाती है। तो यहाँ पर आपका जो डी ऑप्शन मिलता है क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, सही आंसर आ जाएगा, अर्थात फेज आपस में शॉर्ट सर्किट हो जाएंगे। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और बहुत समझने वाली क्वेश्चन है कि थ्री फेज अल्टरनेटर्स का यदि फेज क्रम बदल जाता है तो भाई क्या होगा, शॉर्ट ही सर्किट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 है कि कौन सा फेज क्रम भारत में प्रयुक्त थ्री फेज का सही क्रम है। तो सभी को मालूम है कि इसका जो फेज क्रम होता है क्या होता है, आर वाई बी होता है। क्या होता है, आर वाई बी होता है। अब इसी को क्या किया है कंफ्यूज करने के लिए आपके लिए वाई आर बी कर दिया है, आर बी वाई कर दिया है और वाई बी आर कर दिया है। लेकिन सभी को मालूम है एक सिंपल बात में हम कहते हैं इसका फेज क्रम क्या होता है, आर वाई बी, काम खत्म, ये आपका आंसर मिल गया। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर आ जाएगा। दोस्तों जितना जितना ही आप कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे उतना ही आपको कंफ्यूजन होगा। सीधे तरह से एक आंसर मारिए, क्या आर वाई बी, काम खत्म, आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए आपका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Alternator के लिए सही सूत्र है। अब Alternator का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, एक बार देख लीजिए इसको। Alternator का जो आपका सूत्र होता है क्या होता है, तो जो आपका Alternator का जो इसमें सही सूत्र क्या है दोस्तों, ए और बी दोनों। अब कैसे है, जैसे कि सभी को मालूम है डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर के बारे में। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो आपका डिफिनीशन होता है क्या होता है कि वह गुणक जिससे उत्पन्न विद्युत वाहक बल को गुणा करके सही विद्युत वाहक बल ज्ञात किया जा सके उसे हम डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर के नाम से जानते हैं या डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर उसे हम कहते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है, के डी बराबर sine N beta by two upon N sine beta by two, ये इसका सूत्र होता है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर हम बीटा की बात करें तो बीटा बराबर क्या होता है, तो इसका बीटा बराबर हो जाता है 180 अंश बटे प्रति पोल खांचों की संख्या।
और इसका जो मान होता है ये इकाई से कम होता है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है और यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको बात भी बताई जा रही है। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर जो बी दिया गया है pitch factor K P cos alpha by two, ये भी आपका दोनों ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो आपका सी ऑप्शन जो करेक्ट लिखा गया है दोनों अर्थात ए व बी दोनों ऑप्शन क्या है हमारे सही आंसर है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस सूत्र का प्रयोग Alternator द्वारा उत्पादित विद्युत वाहक बल की गणना के लिए होता है। तो यहाँ पर बहुत सारे सूत्र दिए गए, लेकिन इस सूत्र में आपका जो सही सूत्र दिया गया है option number A E average यहाँ पर दिया गया है, ये आपका सही होगा। अब बात करते हैं, ये देखिए आपका यहाँ पर ई एवरेज दिया गया है, ये आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि क्या कारण है कि जल विद्युत Alternator की तुलना में टर्बो Alternator के रोटर का व्यास छोटा होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका क्या, इसका पूछ रहा है आपसे, रोटर का व्यास छोटा होता है। ऑप्शन दिया गया है उच्च घूर्णन गति पर कार्य करता है, निम्न घूर्णन गति पर कार्य करता है, ज़्यादा शोर करता है और इनमें से इन इनमें पोल की संख्या ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात उच्च घूर्णन गति पर यह कार्य करता है, इसलिए इसका रोटर का व्यास छोटा होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन पे। तो भाई अभी तक आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा और यहाँ पर एक लाइक भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर तीस की दिया गया है कि किस सूत्र द्वारा Alternator का वोल्टता निगमन हो ज्ञात होता है। तो वोल्टता निगमन का यहाँ पर सूत्र आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ पर आपका कौन सा सूत्र है दोस्तों, तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात वी आर बराबर V N L minus V F L upon V F L गुणे सौ। अब बात करते हैं ये वी एन एल और वी एफ एल क्या है। तो जो वी एन एल है इसका मतलब होता है शून्य लोड पर वोल्टता, और जो वी एफ एल होता है इसका मतलब होता है पूर्ण लोड पर वोल्टता। तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि इन बातों का यदि आप ध्यान नहीं रखते हैं तो सवाल लगाने में आपको काफ़ी परेशानी होगी और इसका आपको बहुत ही बहुत ही प्रभाव पड़ेगा, जिसके कारण आप सवाल को नहीं लगा पा पाएंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको 30 क्वेश्चन बताया जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और मैं आपको अगले में अगले वीडियो में 30 क्वेश्चन और भी लेके आने वाला हूं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को देखने के लिए लास्ट तक बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।